हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आशा करती हूँ सब स्वस्थ होंगे। आइए आज आपका अध्याय वृत्तों से संबंधित क्षेत्रफल समझना शुरू करते हैं। आप पिछली कक्षाओं में शब्दों त्रिज्याखंड, सेक्टर और वृत्तखंड, सेगमेंट ऑफ अ सर्कल से पूर्व परिचित हैं। आपको याद होगा कि एक वृत्तीय क्षेत्र का वह भाग जो त्रिज्याओं और संगत चाप से घिरा हो, उस वृत्त का एक त्रिज्याखंड कहलाता है तथा वृत्तीय क्षेत्र का वह भाग जो एक जीवा और संगत चाप के बीच में परिबद्ध हो, एक वृत्तखंड कहलाता है। इस प्रकार आकृति में छायांकित भाग ओ ए पी बी केंद्र ओ वाले वृत्त का एक त्रिज्याखंड है। कोण ए ओ बी इस त्रिज्याखंड का कोण कहलाता है। आइए आकृति में देखते हैं। ये देखिए, ध्यान दीजिए कि इसी आकृति में अछायांकित भाग ओ ए क्यू बी भी वृत्त का त्रिज्याखंड है। स्पष्ट कारणों से ओ ए पी बी, देखिए ओ ए पी बी एक लघु त्रिज्याखंड यानी माइनर सेक्टर कहलाता है तथा O A Q B, O A Q B एक दीर्घ त्रिज्याखंड कहलाता है, जिसको हम मेजर सेक्टर कहते हैं। आप यह भी देख सकते हैं कि इस दीर्घ त्रिज्याखंड का कोण 360 डिग्री माइनस कोण ए ओ बी है। ठीक है बच्चों, आइए आगे देखते हैं। अब आकृति को देखिए जिसमें केंद्र ए बी ओ वाले वृत्त की एक जीवा है। अतः छायांकित भाग ए पी बी, ये जो हिस्सा है, एक वृत्तखंड है। आप यह भी देख सकते हैं कि अछायांकित भाग, ये वाला जो हिस्सा है, ए क्यू बी भी जीवा ए बी द्वारा निर्मित एक अन्य वृत्तखंड है। स्पष्ट कारणों से ए पी बी लघु वृत्तखंड कहलाता है तथा ए क्यू बी दीर्घ वृत्तखंड कहलाता है। ठीक है बच्चों, चलिए आगे देखते हैं।
टिप्पणी पर गौर करिए। जब तक अन्यथा न कहा जाए, वृत्तखंड और त्रिज्यखंड लिखने से हमारा तात्पर्य क्रमशः लघु वृत्तखंड और लघु त्रिज्यखंड से होगा। आइए उपरोक्त ज्ञान के आधार पर इनके क्षेत्रफलों के परिकलित करने के लिए कुछ संबंध या सूत्र ज्ञात करने का प्रयत्न करते हैं। मान लीजिए ओ ए पी बी केंद्र ओ और त्रिज्या आर, ये हमारी त्रिज्या आर है, वाले वृत्त का एक त्रिज्यखंड है। देखिए आकृति में मान लीजिए कोण ए ओ बी का अंशीय यानी डिग्री माप थीटा है। आप जानते हैं कि एक वृत्त वस्तुतः एक वृत्तीय क्षेत्र या चकती डिस्क का क्षेत्रफल कितना होता है? पाई आर स्क्वायर. ठीक है बच्चों, आइए एक तरीके से हम इस वृत्तीय क्षेत्र को केंद्र ओ पर 360 डिग्री का कोण बनाने वाला अंशीय माप 360 डिग्री एक त्रिज्यखंड मान कहते हैं। फिर एक विधि माने यूनिटरी मेथड का प्रयोग करके हम त्रिज्यखंड ओ ए पी बी का क्षेत्रफल नीचे दर्शाए अनुसार ज्ञात कर सकते हैं। जब केंद्र पर बने कोण का अंशीय माप 360 डिग्री है तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बराबर होगा पाई आर स्क्वायर. अतः जब केंद्र पर बने कोण का अंशीय माप एक है तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कितना होगा? पाई आर स्क्वायर बटा 360। इसलिए जब केंद्र पर बने कोण का अंशीय माप थीटा है तो त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कितना होगा? पाई आर स्क्वायर बटा 360 गुना थीटा, जो बराबर होगा थीटा बटा 360 गुना पाई आर स्क्वायर. ठीक है बच्चों, चलिए आगे देखते हैं। इस प्रकार हम वृत्त के एक त्रिज्यखंड के क्षेत्र के लिए निम्नलिखित संबंध या सूत्र प्राप्त करते हैं। कोण थीटा वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कितना है? थीटा बटा 360 गुना पाई आर स्क्वायर, जहां आर वृत्त की त्रिज्या है और थीटा त्रिज्यखंड का अंशों में कोण है। अब एक स्वाभाविक प्रश्न उठता है, क्या हम इस त्रिज्यखंड की संगत चाप APB की लंबाई ज्ञात कर सकते हैं? हाँ, हम ऐसा कर सकते हैं। पुनः एक एक विधि का प्रयोग करने पर तथा संपूर्ण वृत्त 360 डिग्री कोण वाले की लंबाई लेने पर हम चाप APB की वांछित लंबाई थीटा बटा 360 गुना दो पाई आर प्राप्त करते हैं। ठीक है, आइए, अतः कोण थीटा वाले त्रिज्यखंड के संगत चाप की लंबाई होगी थीटा बटा 360 गुना दो पाई आर. आइए अब केंद्र O और त्रिज्या आर वाले वृत्तखंड APB के क्षेत्रफल पर विचार करें। आप देख सकते हैं कि वृत्तखंड APB का क्षेत्रफल कितना होगा? त्रिज्याखंड OAPB का क्षेत्रफल माइनस त्रिभुज OAB का क्षेत्रफल, मतलब थीटा बटा 360 गुना पाई आर स्क्वायर माइनस त्रिभुज OAB का क्षेत्रफल। समझ में आया बच्चों? चलिए आगे देखते हैं। उसके आ, मदद से हम उदाहरण देखते हैं। पहला उदाहरण, त्रिज्या 4 सेंटीमीटर वाले एक वृत्त के त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण 30 डिग्री है। साथ ही संगत दीर्घ त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल भी ज्ञात कीजिए। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार का प्रयोग कीजिए। हल समझ लेते हैं। दिया हुआ है त्रिज्याखंड ओ ए पी बी है, ओ ए पी बी। त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल का सूत्र है थीटा बटा तीन सौ साठ गुना पाई आर स्क्वायर, जिसको हम हल करेंगे। यहाँ पर कोण है 30 डिग्री बटा तीन सौ साठ गुना तीन दशमलव एक चार गुना चार गुना चार सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको हल करके हम प्राप्त करते हैं बारह दशमलव पाँच छः बटा तीन, जिसको हमने भाग देकर चार दशमलव एक नौ सेंटीमीटर स्क्वायर प्राप्त किया। तो बच्चों देखिए, संगत दीर्घ त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल क्या होगा? पाई आर स्क्वायर माइनस त्रिज्याखंड ओ ए पी बी का क्षेत्रफल। देखिए तीन दशमलव एक चार गुना सोलह माइनस चार दशमलव एक नौ सेंटीमीटर स्क्वायर। इसको हल करके हम पाते हैं छियालीस दशमलव शून्य पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर, जो बराबर होता है छियालीस दशमलव एक सेंटीमीटर स्क्वायर के। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अब आपकी प्रश्नावली बारह दशमलव दो का पहला प्रश्न देखते हैं। छः सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त के एक त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका कोण 60 डिग्री है। ओ ए सी बी वृत्त का त्रिज्याखंड है जिसका क्षेत्रफल हमें ज्ञात करना है। हम जानते हैं कि ये देखिए यहाँ पे ओ ले लेते हैं, हमारे पास ओ ए सी बी हमें कोण दिया है 60 डिग्री और त्रिज्या है 6 सेंटीमीटर। अब देखिए, हम जानते हैं कि त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल कितना होता है बच्चों? थीटा बटा 360 गुना पाई आर स्क्वायर. इसलिए त्रिज्याखंड ओ ए सी बी का क्षेत्रफल क्या होगा? 60 डिग्री बटा 360 डिग्री गुना सत्ता बाईस बटा सात गुना छः गुना छः। इस प्रकार हमने इसको हल किया। देखिए, छः एकम छः और छः छः छत्तीस, तो एक बटा छः गुना बाईस बटा सात गुना छः गुना छः। इसमें देखिए हमारे पास छः कट जाएगा और इसको हल करके हम पाते हैं एक सौ बत्तीस बटा सात, जिसको हल करके हम पाएंगे अठारह दशमलव आठ पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न, एक वृत्त के चतुर्थांश यानी क्वाड्रेंट का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी परिधि 22 सेंटीमीटर है। मान, माना वृत्त की त्रिज्या आर है और परिधि 22 सेंटीमीटर है। परिधि का हम जानते हैं सूत्र क्या होता है, दो पाई आर बराबर है 22। इस प्रकार हम आर निकालेंगे 22 बटा दो पाई या आर बराबर होगा 11 बटा पाई। वृत्त का चतुर्थांश वृत्त के केंद्र पर 90 डिग्री का कोण अंतरित करता है, इसलिए चतुर्थांश का क्षेत्रफल हुआ 90 डिग्री बटा 360 डिग्री गुना पाई आर स्क्वायर. ठीक है बच्चों, तो देखिए इसको हमने हल किया तो ये हो जाएगा एक बटा चार, एक बटा चार गुना पाई गुना ग्यारह बटे पाई का वर्ग, जो हम हल करके पाते हैं एक बटा चार गुना पाई गुना ग्यारह गुना ग्यारह बटा पाई गुना पाई। इसको देखिए हल करेंगे तो हमें मिलेगा एक सौ इक्कीस बटा चार पाई या एक सौ इक्कीस गुना सात बटा चार गुना बाईस। इसको हल करके हम पाते हैं कि हमें मिलेगा सतहत्तर बटा आठ, जिसको हम भाग करके हमें उसकी आ, संख्या आएगी नौ दशमलव छः दो पाँच सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, सरल था ना। आइए दूसरा प्रश्न करते हैं। प्रश्न तीन, एक घड़ी की मिनट सुई जिसकी लंबाई चौदह सेंटीमीटर है, इस सुई द्वारा पाँच मिनट में रचित क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। बहुत ही प्यारा प्रश्न है। हम जानते हैं कि मिनट की सुई एक घंटे में 360 डिग्री का कोण बनाती है।
अतः पाँच मिनट में बनाया गया कोण कितना होगा? 360 बटा साठ गुना पाँच, अर्थात 30 डिग्री के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल होगा 30 डिग्री बटा 360 डिग्री गुना पाई आर स्क्वायर. इसको हमने हल किया और हमने क्या पाया? ये एक और ये बारह गुना छत्तीस होगा और एक बटा बारह गुना पाई गुना चौदह इंटू चौदह। इसको हम हल करेंगे एक बटा बारह गुना बाईस बटा सात गुना चौदह गुना चौदह, जो बराबर हुआ ग्यारह गुना चौदह बटा तीन के, अर्थात एक सौ चौवन बटा तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न चार, त्रिज्या 21 सेंटीमीटर वाले वृत्त का एक चाप केंद्र पर 60 डिग्री का कोण अंतरित करता है। ज्ञात कीजिए चाप की लंबाई, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल और संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल। हमें तीन चीज़ें ज्ञात करनी है। इसमें हमें क्या दिया हुआ है बच्चों? वृत्त की त्रिज्या कितनी है? 21 सेंटीमीटर। तो चाप की लंबाई हम निकालेंगे, हमारे पास सूत्र है थीटा बटा तीन सौ साठ गुना दो पाई आर. अब यहाँ पर हमें 60 डिग्री का कोण दिया है, तो 60 डिग्री बटा तीन सौ साठ गुना दो गुना पाई गुना इक्कीस। इसको हम हल कर लेते हैं। ये देखिए एक बटा छः आएगा हमारे पास। अब इसको दो एकम दो और दो तीन छः और तीन से हमने इसको काटा तो हमें मिलेगा सात। इस प्रकार हमें मिलेगा पाई की हमारे पास क्या है यहाँ पे वैल्यू बाईस बटा सात गुना सात। सात से सात कट गया और हमें मिलेगा बाईस सेंटीमीटर चाप की लंबाई। ठीक है बच्चों, आइए अब अगला भाग देखते हैं। चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। हमारे पास सूत्र होगा थीटा बटा तीन सौ साठ गुना पाई आर स्क्वायर. यहाँ पे थीटा हमारे पास साठ है तो साठ बटा तीन सौ साठ गुना पाई गुना आर स्क्वायर. इसको हम हल करेंगे तो आप देखिए ये मिलेगा एक बटा छः गुना बाईस बटा सात गुना इक्कीस गुना इक्कीस। इसको हम हल करके पाते हैं दो सौ इकतीस सेंटीमीटर स्क्वायर। तीसरा भाग देखते हैं, संगत जीवा द्वारा बनाए गए वृत्तखंड का क्षेत्रफल, जो बराबर होगा चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल माइनस ओ ए बी का क्षेत्रफल। हमारे पास ये देखिए ओ ए बी, ये हमारे पास 60 डिग्री है। यहाँ पर ये देखिए, चाप द्वारा बनाए गए त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल माइनस ओ ए बी का क्षेत्रफल, ये हमारे पास त्रिभुज है, बराबर होगा 231 माइनस वर्गमूल तीन बटा चार गुना इक्कीस गुना इक्कीस। इस प्रकार 231 माइनस चार सौ इकतालीस वर्गमूल तीन बटा चार सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, आइए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न पाँच, पंद्रह मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार घास के मैदान के एक कोने पर लगे खूंटे से एक घोड़े को पाँच मीटर लंबी रस्सी से बाँध दिया गया है। ज्ञात कीजिए मैदान के उस भाग का क्षेत्रफल जहां घोड़ा घास चर सकता है। दूसरा, चरे जा सकने वाले क्षेत्रफल में वृद्धि यदि घोड़े को पाँच मीटर लंबी रस्सी के स्थान पर दस मीटर लंबी रस्सी से बांध दिया जाए। पाई बराबर तीन दशमलव एक चार का प्रयोग कीजिए। आइए हल समझ लेते हैं। मैदान के उस भाग का क्षेत्रफल जहां घोड़ा घास चर सकता है, एक त्रिज्यखंड जिसका कोण 90 डिग्री है। मैदान के उस भाग का क्षेत्रफल जहां घोड़ा घास चर सकता है, त्रिज्यखंड ओ ए बी ओ का क्षेत्रफल कितना होगा? 90 डिग्री बटा 360 डिग्री गुना पाई आर स्क्वायर. इस प्रकार ये हमें मिलेगा एक बटा चार गुना पाई आर स्क्वायर. पाई की हमने यहाँ पे मान रखा तीन दशमलव एक चार गुना पच्चीस। इसको हल करके हमें मिलेगा एक सौ सत्तावन गुना पच्चीस बटा दो, जो बराबर होगा उन्नीस दशमलव छः दो पाँच मीटर स्क्वायर। आइए अगला भाग देखते हैं। यदि घोड़े को पाँच मीटर लंबी रस्सी के स्थान पर दस मीटर लंबी रस्सी से बांध दिया जाए, मैदान के उस भाग का क्षेत्रफल जहां घोड़ा चर सकता है, त्रिज्यखंड ओ ए बी ओ का क्षेत्रफल होगा 90 डिग्री बटा 360 डिग्री गुना पाई आर स्क्वायर, जिसको हम हल करेंगे एक बटा चार गुना तीन दशमलव एक चार गुना सौ, जो बराबर होगा अठहत्तर दशमलव पाँच शून्य मीटर स्क्वायर के। चरे जा सकने वाले क्षेत्रफल में वृद्धि कितनी होगी? अठहत्तर दशमलव पाँच शून्य माइनस उन्नीस दशमलव छः दो पाँच मीटर स्क्वायर, जो होगा अट्ठावन दशमलव आठ सात पाँच मीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करते हैं।
प्रश्न छः, एक छतरी में आठ ताने हैं जो बराबर दूरी पर लगे हुए हैं। छतरी को 45 सेंटीमीटर त्रिज्या वाला एक सपाट वृत्त मानते हुए इसकी दो क्रमागत तानों के बीच का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। ठीक है बच्चों, इसमें आप देखिए कुछ इस प्रकार से हमारे पास छतरी है। अब देखिए, अगर जब हम ऊपर से देखेंगे, ये आपकी छतरी हो गई। अगर हम ऊपर से देखते हैं तो हमारे पास आठ ताने हैं, कुछ इस प्रकार, और ये हमें यहाँ पर कोण है थीटा। आइए बच्चों इसका हल समझ लेते हैं। यहाँ पर त्रिज्या हमारे पास है 45 सेंटीमीटर, ठीक है, इसको हम लिख लेते हैं 45 सेंटीमीटर। आकृति के अनुसार कुल आठ त्रिज्यखंड हैं, इसलिए प्रत्येक त्रिज्यखंड द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण कितने हुए? 360 डिग्री बटा आठ, जो 45 डिग्री कोण बनाएगा। ठीक है, दो क्रमागत तानों के बीच का क्षेत्रफल बराबर होगा एक त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, जो बराबर है 45 डिग्री बटा 360 डिग्री गुना पाई आर स्क्वायर. इसको अब हम हल करते हैं। ये देखिए, ये आठ बार कट जाएगा, एक बटा आठ गुना पाई गुना पैंतालीस गुना पैंतालीस, और इसको हम लिखेंगे एक बटा आठ गुना बाईस बटा सात गुना पैंतालीस गुना पैंतालीस, और इसको हम गुना करके प्राप्त करते हैं बाईस हज़ार दो सौ पिचहत्तर बटा अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अगला प्रश्न करें। एक गोल मेजपोश पर छह समान डिज़ाइन बने हुए हैं, जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है। यदि मेजपोश की त्रिज्या 28 सेंटीमीटर है तो शून्य दशमलव तीन पाँच रुपये प्रति वर्ग सेंटीमीटर की दर से इन डिज़ाइनों को बनाने की लागत ज्ञात कीजिए। इसमें वर्गमूल तीन बराबर एक दशमलव सात का प्रयोग कीजिए। आइए हल समझ लेते हैं। मेजपोश पर छः समान डिज़ाइन जो बराबर हुए छः समान वृत्तखंड, इसलिए प्रत्येक त्रिज्याखंड द्वारा केंद्र पर अंतरित कोण कितना हुआ? 360 बटा छः, जो हुआ 60 डिग्री।
त्रिभुज OAB में कोण OAB बराबर हुआ कोण OBA के। क्यों? क्योंकि OA बराबर है OB। ये देखिए, ये O हुआ, इसको A ले लीजिए, इसको B ले लीजिए, तो OA बराबर है OB। कोण AOB बराबर है 60 डिग्री। आइए, कोण OAB प्लस कोण OBA प्लस कोण AOB कितना होगा? 180 डिग्री। दो गुना कोण OAB बराबर हुआ 180 माइनस साठ डिग्री, जो बराबर हुआ 120। इस प्रकार कोण OAB बराबर हुआ 60 डिग्री। इस प्रकार OAB एक समबाहु त्रिभुज है। त्रिज्यखंड OAPB का क्षेत्रफल कितना होगा? साठ बटा तीन सौ साठ गुना पाई आर स्क्वायर, जो बराबर होगा एक बटा छः गुना पाई गुना अट्ठाईस गुना अट्ठाईस। इसको हम हल कर लेते हैं। एक, ये छः बार जाएगा, एक बटा छः गुना बाईस बटा सात गुना अट्ठाईस गुना अट्ठाईस, जिसको हम हल करके पाते हैं एक हज़ार दो सौ बत्तीस बटा तीन सेंटीमीटर स्क्वायर। समबाहु त्रिभुज OAB का क्षेत्रफल हम जानते हैं वर्गमूल तीन बटा चार गुना अट्ठाईस गुना अट्ठाईस, जो बराबर हुआ एक सौ छियानवे वर्गमूल तीन के। और यहाँ इसका मान रखा हमने एक सौ छियानवे गुना एक दशमलव सात, जिसको हल करके हमें मिला तीन सौ तैंतीस दशमलव दो सेंटीमीटर स्क्वायर। वृत्तखंड का क्षेत्रफल इस प्रकार बराबर हुआ त्रिज्यखंड OAPB का क्षेत्रफल माइनस समबाहु त्रिभुज OAB का क्षेत्रफल, जो हम लिखेंगे एक हज़ार दो सौ बत्तीस बटा तीन माइनस तीन सौ तैंतीस दशमलव दो सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है बच्चों, आइए आगे देखते हैं। मेजपोश पर छः डिज़ाइनों का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे? छः गुना एक हज़ार दो सौ बत्तीस बटा तीन माइनस तीन सौ तैंतीस दशमलव दो। इसको हल करके हम पाते हैं दो हज़ार चार सौ चौंसठ माइनस एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे दशमलव दो, जिसको हल किया और हमें मिला चार सौ चौंसठ दशमलव आठ सेंटीमीटर स्क्वायर। अब हमें एक सेंटीमीटर स्क्वायर डिज़ाइन को बनाने की लागत हमें दे रखी है, कितने रुपए हैं? शून्य दशमलव तीन पाँच रुपये। इस प्रकार चार सौ चौंसठ दशमलव आठ सेंटीमीटर स्क्वायर वर्ग सेंटीमीटर डिज़ाइन को बनाने की कुल लागत कितनी होगी? रुपये शून्य दशमलव तीन पाँच गुना चार सौ चौंसठ दशमलव आठ, जो बराबर हुआ एक सौ बासठ दशमलव छः आठ रुपये। ठीक है बच्चों, समझ में आया? चलिए अब हम गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न ले लेते हैं। पहला प्रश्न, 15 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त की कोई जीवा केंद्र पर 60 डिग्री का कोण अंतरित करती है। सांगत लघु और दीर्घ वृत्तखंडों के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। पाई को हमें लेना है तीन दशमलव एक चार और वर्गमूल तीन को लेना है एक दशमलव सात तीन का प्रयोग कीजिए। दूसरा प्रश्न, क्या ये कहना सत्य है कि एक वृत्तखंड का क्षेत्रफल संगत त्रिज्यखंड के क्षेत्रफल से कम होता है? क्यों? अगला प्रश्न, एक वृत्त के क्षेत्रफल का संख्यात्मक मान उसकी परिधि के संख्यात्मक मान से अधिक होता है, क्या यह कथन सत्य है? क्यों? अगला प्रश्न, प्रश्न चार, दो भिन्न वृत्तों के बराबर लंबाइयों वाले चापों के संगत त्रिज्यखंडों के क्षेत्रफल बराबर होते हैं, क्या यह कथन सत्य है? क्यों? प्रश्न पाँच, त्रिज्या 28 सेंटीमीटर वाले एक वृत्त के उस त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका केंद्रीय कोण 45 डिग्री है। ठीक है बच्चों, आइए अब सारांश देख लेते हैं। आज हमने पढ़ा त्रिज्या आर वाले वृत्त के एक त्रिज्यखंड जिसका कोण अंशों में थीटा है के संगत चाप की लंबाई थीटा बटा तीन सौ साठ गुना दो पाई आर होती है। दूसरा, त्रिज्या आर वाले वृत्त के एक त्रिज्यखंड जिसका कोण अंशों में थीटा में है का क्षेत्रफल थीटा बटा तीन सौ साठ गुना पाई आर स्क्वायर होता है। तीसरा, एक वृत्तखंड का क्षेत्रफल बराबर होता है संगत त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल माइनस संगत त्रिभुज का क्षेत्रफल। तो बच्चों, आशा करती हूँ आपको आज का पाठ समझ में आया होगा। खूब अभ्यास कीजिएगा। धन्यवाद।